हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। अभी देखो मॉर्निंग का टाइम है, मेरा बेटा रेडी हो गया है, मैंने इसे रेडी कर दिया। और अभी देखो दस बजने वाले, दस में दस कम है। मैं जा रही हूँ अपने बेटे को स्कूल छोड़ने, क्योंकि आज रिक्शा वाला नहीं आएगा, वो कहीं बाहर गया किसी काम से। और ये सब गीले कपड़े देखो, इधर बारिश हुई है, इधर बारिश हुई है ना, तो सारे कपड़े गीले देखो मैंने ऐसे से फैलाया है। और अभी निकलती हूँ, टाइम हो रहा है। हाँ बेटा गुड मॉर्निंग बोल दो। पीयू बाय करो, हाय करो,
हाय करो, बाय।
ओके गाइस, मिलती हूँ। मैं किट्टू को स्कूल से ले आई और मैं खाना बनाने में लग गई। और ये मटर है और उबला हुआ आलू, उबला हुआ मटर, इसकी सब्ज़ी बनाऊंगी। और उसमें मैं अदरक में कूट रही थी। और रास्ते में ना मैं वीडियो नहीं ले पाई, रिक्शे में गई थी तो, क्योंकि ठंड बहुत ज़्यादा थी और मैं भी स्वेटर पहन के नहीं गई थी। और मेरी बेटी तो स्वेटर पहनी थी, लेकिन फिर भी ठंड लग रही थी उसे, मैं ऐसे चिपका के बैठी हुई थी, फ़ोन कौन निकालने जाए। तो ये देखो सब्ज़ी मेरी रेडी है और सब्ज़ी रेडी कर दिया था। तो यहाँ पे आ गई थी मैं अपने बेटे को ठीक करने, क्योंकि सुबह से उठने के बाद, नहाने के बाद, पूजा करके बस बेटे को रेडी करके नहला के उसको मैं ले गई थी स्कूल। तो घर के काम सब मेरे ऐसे ही पड़े हुए थे। तो यहाँ पे मैंने रेडी करके फिर मैं चली गई फटाफट से रोटी बनाने। सब्ज़ी बन चुका था मेरा, चावल भी बन चुका था। तो रोटियाँ जल्दी जल्दी मैं सेक ले रही थी कि खाने का भी टाइम हो गया था, बेटे को भी भूख लगी थी। उसे ना सुबह बोलती हूँ खाने को तो वो खाता नहीं है, वो बॉर्नवीटा ही पीता है और ब्रेड वगैरह जो भी है खा लेता है। और घर पे भी रहता था तो नहीं खाता था इतनी जल्दी। वैसे टाइम तो ज़्यादा नहीं हो रहा था, एक या डेढ़ ऐसे बज रहा था, एक बज रहा था, डेढ़ बजे, क्योंकि हम लोग खाना खाए थे। तो यहाँ पे मैं जल्दी से रोटियाँ सेक ले रही हूँ। और ठंड का मौसम है तो गरम गरम खाना तो अच्छा ही लगता है। और वैसे भी मेरी आदत है, मैं रोटी कभी बना के नहीं रखती हूँ। खाना भले बना लूँ, रोटी में आटा लगा के रख देती हूँ। ये खाना मेरा रेडी हो गया, आ जाओ आप भी हमारे साथ खाने। तो आ जाइए फ्रेंड्स, खाना मेरा रेडी है। और चलो आप भी खाने, मैं भी खाने, मैं भी खा लेती हूँ। और खाना हम लोग खाने लगे थे। और किट्टू को ना सब्ज़ी पसंद नहीं आता है, तीखा रहता है या नहीं रहता है, नॉर्मल भी रहता है तो भी वो सब्ज़ी नहीं खाता, उसे मुझे ना डांट के खिलाना पड़ता है। तो बस मैं वही उसको डांट रही हूँ, जितनी बार खाता है, जितनी बार मैं खिलाती हूँ उतनी बार वो बोलता है तीखा लगता है। और तीखा ऐसे रहता नहीं है, कभी कभार तीखा बनाती, बाकी नॉर्मल बनाती हूँ। वो बिक्कू को खाना देने जा रहा है, उसका खाना मैंने रखा था पर वो नहीं सुना, तो वो खाना खुद वो ले जाके उसे दे रहा है। जितनी भी कि बिक्कू खा लो बिक्कू भैया खा लो। और खाना खाने के बाद ये लग गई मैं किचन की सफ़ाई में, सारा बर्तन मैंने क्लीन कर दिया था, धो के साफ़ कर दिया और फिर गैस वैस सब साफ़ कर रही थी, स्लैब वगैरह गंदा हो जाता है। ऐसे तो मैं थोड़ा भी गंदा होता है तो मैं साफ़ करते रहती हूँ, पर एक बार पूरे अच्छे से क्लीन कर लेती हूँ, टाइल्स वगैरह सब छींटे से गंदा हो जाता है। तो सारा पहले बर्तन की सफ़ाई करके पूरा प्लेटफॉर्म साफ़ कर देती हूँ, स्लैब को खाली करके तब मैं अच्छे से पोंछ देती हूँ और बर्तन धोती हूँ तो पानी के छींटे जो पड़ते हैं उससे फिर मुझे वापस से साफ़ करना पड़ता है। तो वाइपर से पानी को मैं साफ़ कर दे रही हूँ, इससे अच्छे से क्लीन हो जाता है। तो किचन का तो काम मेरा हो गया सारा और पोछा भी मैंने लगा लिया था। और यहाँ पे मैं आई थी ब्लैंकेट निकालने क्योंकि ठंड बढ़ गई है आज से तो रात को तो सोने में ठंड लगी क्या दिन में भी ठंड लग रही थी और ब्लैंकेट हमने निकाला नहीं था। वो पतला वाला तो था जो मोटा वाला ठंड में ओढ़ते हैं वो नहीं निकाला था। तो बस यही मैं निकाल रही थी, क्योंकि पतले वाले से अभी काम नहीं चलता और पतला वाला तो कब यूज करती हूँ, जब एसी चलता था तो गर्मी में वो यूज करती थी। और अब तो ये निकालना ही पड़ेगा, ठंड लगती है, उसके बिना चलेगा नहीं। तो इसलिए आज ही मैंने निकाल दिया। आलस आलस में रह जाते हैं तो फिर रह जाते हैं। और साथ ही साथ वो निकाल दिया जिसमें छोटे छोटे बच्चों का सॉक्स और हैंकी वगैरह जो डाला जाता है, वो क्लिप में लगा के हैंग कर देते हैं तो अच्छे से सूख भी जाता है। जगह भी उतना जगह डालने का नहीं हो ना तो कम जगह में अच्छे से वो कपड़े सूख जाते हैं छोटे छोटे बच्चों का। तो बस ये मैंने ब्लैंकेट निकाल के, धूप तो ऐसे मैंने इसे दिखाया था दिवाली के टाइम, तो धूप दिखाने की ज़रूरत नहीं है। बस इसको मैं अच्छे से अरेंज कर दे रही हूँ ताकि ओढ़ने लायक हो जाए। और बच्चे को भी सुलाना होगा तो ज़रूरी है।
तो फ्रेंड्स अभी ना यहाँ गुजरात में बहुत ज़्यादा ठंड है, क्योंकि गुजरात में ठंड पड़ती नहीं थी, होती नहीं थी और इस बार तो ऐसा हो रहा है। परसों रात को थोड़ा बारिश हुई थी और कल कल रात को भी हल्की बारिश हुई थी, कल भी मौसम ठंडा था। और आ, कल बारिश भी हुई थी पूरे दिन में कभी कभी होती थी रुकती थी मतलब कंटिन्यू नहीं रुक रुक के बारिश की छींटे ऐसे होती थी उस वजह से मौसम बहुत ज़्यादा ठंड हो गया है। और रात में तो ठंड भी लग रही थी इसलिए मैंने ये कंबल निकाल दिया है ब्लैंकेट क्योंकि वो पतला वाला तो ऐसे भी हम लोग जब ये एसी चलाते थे गर्मी में तो ओढ़ना ही पड़ता था पर अभी ठंड का मौसम आ गया है। और पर अभी कल से ज़्यादा ही ठंड बढ़ गई है और ऐसे भी देखना है ठंड तो बढ़ी है बारिश की वजह से फिर उसके बाद शायद मे बी नॉर्मल मौसम नॉर्मल हो जाए तो इतनी ठंड नहीं लगती है यहाँ। यहाँ बस दिसंबर लास्ट और जनवरी फ़र्स्ट वीक में ही ज़्यादा ही ठंडी लगती है वो उत्तरायण मकर संक्रांति तक तो ठंड रहती है उसके बाद धीरे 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 एकदम से कम होने लगती है। अब बच्चों को मेरे देखो एंजॉय कर रहे हैं। और वो जो बच्चे मेरी बेटी के लिए बिछा के रखा है, ठंड का मौसम है शायद गीला कर दे, इसलिए मैंने बिछा दिया, ऐसे बिछाती नहीं थी।
मैं खेल रहा हूँ।
ऐसे ओके, अब मेरे घर के तो काम सब हो गए, खाना भी बना लिया, खा लिया, बर्तन किचन सब साफ़ हो गए, सब क्लीन कर लिया। अब मैं आई हूँ अपनी बेटी को सुलाने और इसे भी।
मम्मी
ये तो सोता नहीं, ये रेस्ट करेगा, सोएगा नहीं।
मैं तो नहीं सोऊँगा। नहीं मैं तो नहीं सोऊँगा।
ये तो सोता नहीं है, बात सही है, कभी कभार ऐसा हो गया सो गया, लेकिन इसको तो सोना होता है। इसको तो नहीं सुलाऊँगी ना तो फिर मुझे आराम नहीं मिलेगा, इसलिए इसको सुलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
मैं मैं बिल्कुल क्या करूँगा।
सोएगी बेटा? सोएगी? हैं, बाल देखो कैसे कर लिए, देखो।
मेरा तो बड़ा है।
रबड़ निकाल लेती है। चोटी करती हूँ ना तो रबड़ निकाल लेती है। ओके गाइस, चलो मैं भी थोड़ा रेस्ट करूँ और बेटी को सुला दूँ और
कितने को नहीं सुना मैं तो ये रहूँगा बिल्कुल के साथ।
मिलते हैं शाम को। चाय हमारी रेडी है, आ जाओ आप भी हमारे साथ चाय पीने। और मेरा टीवी ऑन था और इवनिंग के टाइम में अक्सर मैं सॉन्ग देखती हूँ और सुनती हूँ, देखना सुनना मुझे बहुत अच्छा लगता है चाय पीते समय, तो इसलिए मैं टीवी देख रही थी, चाय पी रही थी।
और मेरे बच्चे दोनों सो रहे थे। मैंने बोला था ना कि किट्टू बेटा मेरा सोता नहीं है, लेकिन आज वो भी सो गया। कभी कभी ऐसे सो जाता है। तो दोनों सो रहे थे तो मैंने अपने लिए चाय भी बना लिया, चाय भी पी ली और इधर उन लोगों के लिए हलवा बना रही हूँ। उन लोगों का फेवरेट मतलब हलवा ज़्यादा ही पसंद करते और हलवा बनाने के बाद फिर मैं यहाँ आ गई पूजा करने। तब तक पूजा कर लेती हूँ। पूजा करते समय पूजा के घंटी की आवाज़ से मेरी बेटी उठ गई थी। लेकिन पूजा जब ख़त्म हो गई थी तब उठी थी वो। जब बेडरूम में गई मैं घंटी बजाते हुए तो उसकी नींद खुल रही थी।
फ्रेंड्स, पूजा मेरी हो गई, पूजा मैंने कर लिया है और बच्चे मेरे उठ रहे हैं, लेकिन आलस आ रहा है उनको उठने में। किट्टू तो उठ गया है, पीहू उठी, घंटी बजाई मैं, ऐसे आँख खोली, वापस से उसने आँख बंद कर लिया। फिर मैं जाके उसे उठा देती हूँ और दोनों का मुँह मीठा करवा देती हूँ। आज मैंने हलवा बनाया है, दोनों का फेवरेट। काफ़ी देर से सो रहे हैं वो लोग, तीन साढ़े तीन बजे से सो रहे हैं।
ये देखो मेरे बच्चों को। गाइस देखो मेरे बच्चे को। किट्टू उठा था, वापस से फिर से सो गया। देखो, उठा था, फिर भी सो गया। किट्टू, पीहू पीहू कमॉन बेटा, चलो उठो, पीहू, किट्टू उठो। उठ बेटा, चीजी बनाई हूँ, हलवा।
हलवा मुझे केक बनाना पड़ेगा।
हाँ! अच्छा केक बना दूँगी। अब भी देखो, हलवा बनाया है, अब इनकी केक की फरमाइश हो गई है। बोल रहा केक, तब एक ही दिन में थोड़ी दोनों चीज़ हो पाएगा।
हलवा खाऊँगा।
आज हलवा खा लेता है, फिर कल नहीं तो परसों मैं केक भी बना दूँगी, ओके? अरे वो तो आपके बर्थडे में केक आएगा ही। तो गाइस मेरे मेरे बेटे का बर्थडे आने वाला है। आ, आप लोग गेस करना नेक्स्ट वीक में है और कब है आप लोग गेस करके ज़रूर बताना। आ, मैं आपको आज आज मैं नहीं बताऊंगी, पहले आप लोग ज़रूर कमेंट्स करना, गेस करना कि कब है इसका बर्थडे।
और दोनों बच्चे मेरे उठ गए थे तो पीहू को और किट्टू मेरे दोनों बच्चों की आदत है पूजा करते समय ये लोग मेरे पास आ जाते हैं। आज पूजा करते समय सो रहे थे, फिर भी जब उठे तो खुद मंदिर के पास जाके बेटी मेरी वहाँ पे माथा टेक रही थी। मैंने उसे गोदी में लेके उसको माथा टेकाया और टीका करती हूँ, आरती करती हूँ। तो अब हलवा पे यहाँ मैं दोनों को हलवा खिला दे रही हूँ।
मेरा फेवरेट हलवा खा रहा हूँ। ब्रेड आता हूँ खाने। हमारे साथ।
टाइम हो रहा है अभी आठ बज रहे हैं और मैं वीडियो का करती हूँ एंड, क्योंकि अभी मुझे मेरे, मेरे बेटे को पढ़ाना भी है, खाना भी बनाना है। मेरे बेटे का मंडे से एग्ज़ाम चालू होने वाला है।
नहीं।
अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक कर देना और सब्सक्राइब भी ज़रूर कर देना। मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye bye, take care all, bye.